Welcome दोस्तों, CRIC FANTASY LEAGUE में आपका स्वागत है। हम जिस मैच को कवर करने वाले हैं वो है Premier League Manchester City versus Chelsea dream11 small league plus GL team prediction. दोस्तों, जो लोग एवरेज इन्वेस्ट करते हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो इस मैच को इग्नोर कर दें, ना खेलें। दोस्तों, जो लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनको हम बताएंगे कि आप किस प्लेयर पे रिस्क ले सकते हो। फिलहाल मुझे ऐसा लगता है ये मैच हेड टू हेड के लिए बहुत अच्छा हो सकता है, बट जो हमारी स्ट्रेटजी है अगर काम कर गई तो वन साइडेड क्लीन स्वीप होने की संभावना है। लेकिन दोस्तों मैं फिर से कहूँगा मैच बहुत ही रिक्सी है। तो यहाँ पे बात करें दोस्तों रिवर्स पिक्चर की, तो एमसीआई ने इनको लास्ट मैच एफए कप खेला था जहाँ पे वन जीरो से हराया था चेल्सी को। वहीं पे पॉइंट्स टेबल की बात करें दोस्तों तो मैनचेस्टर सिटी पहले पे है, चेल्सी फोर्थ पोजीशन पे है। मैनचेस्टर सिटी चौंतीस गेम खेला है, पच्चीस विन किया है, पाँच लॉस किया है, सॉरी पाँच ड्रॉ किया है, चार लॉस किया है। वहीं पे चेल्सी की बात करें चौंतीस में सत्रह विन है, दस ड्रॉ है, सेवन लॉसेस है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो एमसीआई ने कंपेयर करें अगर चेल्सी से तो मैनचेस्टर सिटी ज़्यादा विन किया है, प्लस मैनचेस्टर सिटी ड्रॉ करने में बहुत ज़्यादा कामयाब होता है क्योंकि इनका डिफेंस बहुत अच्छा है। वहीं पे आप देख सकते हो चेल्सी हारा भी ज़्यादा है मैनचेस्टर सिटी के। अब बात करते हैं दोस्तों गोल आ, गोल स्कोर की, तो यहाँ पे मैनचेस्टर सिटी चौंतीस में चौंतीस में दोस्तों इकहत्तर गोल किया है, चौबीस गोल कंसीड किया है। वहीं चेल्सी की बात करें तो चौंतीस मैचेस में ये लोग तिरपन गोल किए हैं प्लस इकतीस गोल कंसीड किए हैं। अगर इनका अटैक भी देखा जाए दोस्तों तब भी मैनचेस्टर सिटी आगे है, वही डिफेंस देखा जाए तो भी आगे है, प्लस रिवर्स पिक्चर में आगे है। अब मैच, मैच फैक्ट की बात करते हैं। मैनचेस्टर सिटी दोस्तों जो दस गेम खेला है चेल्सी के अगेंस्ट सात विन किया है। वहीं पे बयालीस मैचेस जो खेला है ऑल कंपटीशन में उसमें से दोस्तों उनतालीस में विन किया है। उसके साथ साथ दोस्तों ये जो इंग्लिश प्रीमियर लीग है इसमें इन्होंने बाईस में बीस विन किया है। अब चेल्सी की बात करें दोस्तों तो चेल्सी जो है पंद्रह मैचेस खेला है प्रीमियर लीग का जिसमें चौदह विन किया है। वहीं पे अट्ठा चौबीस मैच जो खेला है सभी कंपटीशन में दोस्तों चेल्सी अट्ठारह में क्लीन शीट रखने में कामयाब रहा है। इनका डिफेंस बहुत अच्छा है दोस्तों, मैं इनके डिफेंस पे अभी भी रिलाई करता हूं क्योंकि मुझे चेल्सी का डिफेंस अच्छा लगता है, प्लस इनके पास अटैकर भी अच्छे हैं। अभी पिछला मैच जो ये पीएसजी के अगेंस्ट खेले थे दोस्तों उसमें मेसन माउंट का एक गोल था, प्लस वहाँ पे हार्बर्ट और टी वार्नर का एक एक गोल और असिस्ट था। तो दोनों प्लेयर अच्छे टच में दिख रहे हैं। टी वार्नर या हार्बर्ट दोनों में से कोई खेले आपकी टीम में होना चाहिए दोस्तों, ये रिस्क बिल्कुल भी मत लेना स्पेशली इस मैच में। अब बात करते हैं दोस्तों प्लेयर्स की। तो यहाँ से दोस्तों मैनचेस्टर सिटी होम में खेलेगा तो मैं थोड़ा सा इसको नैरो फेवरेट लेके जाऊँगा। आप चाहो तो चेल्सी फेवरेट जा सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। जीएल में आप ट्राई कर सकते हो, बट दोस्तों स्मॉल लीग में आपको मैनचेस्टर सिटी फेवरेट ही जाना होगा। स्ट्राइकर की बात करें, यहाँ से स्टर्लिंग स्टार्ट करते हुए दिख सकते हैं। वार्नर स्टार्ट नहीं करेंगे, हो सकता है फर्स्ट हाफ के बाद आए। हार्वर्ड स्टार्ट कर सकते हैं, अगौरो स्टार्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों पी फोडन के, तो मुझे नहीं लगता कि अभी इनको स्टार्ट कराया जाएगा। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट पिक निकल के आते हैं दोस्तों स्टर्लिंग वार्नर। अगर वार्नर स्टार्ट करता है तो वार्नर, हार्वर्ड स्टार्ट करता है तो हार्वर्ड। फिलहाल के लिए आप चाहो तो स्टर्लिंग के साथ जाओ, लेकिन दोस्तों मैं अगौरो के साथ जाऊंगा। अगौरो एक बहुत ही बेहतरीन डिफेंडर है, सॉरी स्ट्राइकर है दोस्तों। कंपेयर करें अगर स्टर्लिंग से, स्टर्लिंग का दोस्तों स्कोर तो बहुत ज़्यादा है, नौ गोल छः असिस्ट है। अगौरो का अभी तक दो गोल है, लेकिन दोस्तों अगौरो अगर स्टर्लिंग की बात करें तो स्टर्लिंग दोस्तों अगर पाँच अटेम्प्ट करेगा तो पाँच में एक गोल करेगा। वहीं अगौरो की बात करें पाँच अटेम्प्ट में तीन गोल बंदा कर सकता है। इतना क्लास का प्लेयर है, तो एक अच्छे पिक बन सकते हैं। फिर फिर मैं दोबारा कहना चाहूँगा दोस्तों, आपकी कॉल होगी स्टर्लिंग अगौरो, आपको किसके साथ जाना है। मिड सेक्शन से बात करें दोस्तों, ब्राउने मस्ट पिक है, आपकी टीम में होने चाहिए। एज ए कप्तान जनता भी जाएगी। महरेज दोस्तों अगर आपको रिस्क लेना है तो आप महरेज पे एज ए कप्तान रिस्क ले सकते हो। बंदा इतना शानदार फॉर्म में है, दो तीन मैच से लगातार स्कोर कर रहा है, असिस्ट कर रहा है दोस्तों, बहुत ही शानदार फॉर्म में है। तो अभी के लिए Mahrez must pick, Mason Mount must pick दोस्तों। मुझ हमको अटैकर पे रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना है, स्पेशली इस मैच में। गुड ऑन मस्ट पिक। यहाँ से अब बात करते हैं दोस्तों पलुसिक। पलुसिक अगर स्टार्ट कर देता है दोस्तों तो मैं इसके साथ जाने वाला हूँ। ये एक रिस्क होगा, आप चाहो तो इसके प्लेस पे मैनचेस्टर सिटी के किसी डिफेंडर के साथ जा सकते हो, ये आपकी कॉल होगी। बट मैं पलुसिक के साथ ही जाऊंगा। मैं जैसे बोला, मैं किसी भी अटैकर को ड्रॉप करने वाला नहीं हूँ, स्पेशली इतने बड़े मैच में। यहाँ से के जाउमा मस्ट पिक होने वाले हैं दोस्तों। बात करें डिफेंस से, तो डिफेंस से दोस्तों चिलवेल स्टार्ट करते हैं तो आप ट्राई कर सकते हो, एक अच्छे पिक बन सकते हैं। रूडीगर मैं इनके साथ अभी नहीं जा रहा हूं दोस्तों, आप जाना चाहो तो जा सकते हो। रूडीगर भी एक अच्छे डिफेंडर है। कैंसिलो मस्ट पिक मेरी टीम में दिखेंगे। डियास। अब दोस्तों बात कर लेते हैं गोलकीपर की। गोलकीपर दोस्तों एमसीआई जो है अभी होम में खेलेगा, वहीं चेल्सी जो है अभी खेल रहा है। तो हो सकता है ऐसा देखा जाता है दोस्तों, हमेशा ऐसा होता है कि जो टीम अवे खेलती है उस पर अटैक होने के चांसेस अधिक होते हैं, तो हो सकता है मेंडी ज़्यादा सेव करे, तो मैं मेंडी के साथ जाऊंगा। अब बात करते हैं दोस्तों कुछ मैच फैक्ट्स की। फिर से यहाँ पे इकहत्तर गोल मैनचेस्टर सिटी किया है, प्लस चौबीस सेव किया है। वहीं पे चेल्सी तिरपन गोल किया है, प्लस इकतीस सेव किया है।
सॉरी इकतीस गोल कंसीड किया है। दोस्तों 24 गोल कंसीड किए हैं, इकतीस गोल कंसीड किए हैं। मैं यहाँ पे दो डिफेंडर के साथ जा रहा हूँ मैनचेस्टर सिटी के, प्लस एक डिफेंडर जौमा, जौमा से गोलिंग, गोल स्कोरिंग थ्रेड भी रहने वाला है, तो मैं जौमा के साथ जा रहा हूँ। वहीं पे आप बात करते हैं दोस्तों अटैक की, इकहत्तर गोल कर चुका है मैनचेस्टर सिटी, तो यहाँ से तीन अटैक किए, एक अटैकर ये, तो मतलब तीन एक चार, चार अटैकर हो गए Manchester City, plus fifty three goal किए हैं थर्टी फोर मैचेस में दोस्तों, स्कोर बहुत अच्छा है। वहीं पे मैं इनके तीन अटैकर के साथ जा रहा हूँ, आप देख सकते हो। तो दोस्तों मैं बैलेंस करने की पूरी कोशिश किया हूँ। आप चाहो तो यहाँ पलूसी के प्लेस पे अगर आपको लगता है मैच क्लीन शीट होगा, तो जो दोस्तों 40% उम्मीद यही है कि मैच क्लीन शीट हो सकता है, तब यहाँ पे आप एक डिफेंडर के साथ जा सकते हो। जैसे दोस्तों सबसे बढ़िया अगर डिफेंस में आप एमसीआई के साथ जाना चाहते हो तो मेंडी एक अच्छे पिक होंगे, ये एक अच्छे पिक हो सकते हैं दोस्तों, तो आप मेंडी के साथ जा सकते हो। बट अगर आपको यहाँ से मिड से ही किसी को ट्राई करना है तो यहाँ से आप ट्राई कर सकते हो दोस्तों पलुसिक के प्लेस पे बी सिल्वा, ये प्लेयर आपको डिफेंसिव पॉइंट देता हुआ दिख जाएगा। कांटे चेल्सी के बहुत अच्छे पिक है, आप कांटे को ट्राई कर सकते हो दोस्तों, ये भी डिफेंसिव पॉइंट काफ़ी देता है। बट यहाँ पलुसिक को, पलुसिक की बात करें दोस्तों, जो पीएसजी के साथ मैच था सेकेंड हाफ में आया बंदा, आते ही दोस्तों पाँच से दस मिनट के अंदर गोल कर दिया। तो मैं इसको ड्रॉप करने वाला नहीं हूँ क्योंकि ये मुझे दो, एक या दो मैच से अच्छे टच में दिख रहा है, तो मैं पलुसिक के साथ ही जाऊँगा। तो दोस्तों ये मेरी एक टीम बन रही है जिसके साथ आप चाहो तो स्मॉल लीग में जा सकते हो। ये दोस्तों मुझे टीम अच्छी लग रही है, स्पेशली मेरे कप्तान होने वाले हैं केडी ब्राउन है, वाइस कप्तान महरेज के साथ मैं जाने वाला हूँ, एक रिक्स लूँगा। तो अगर आपको ट्राई करना है तो मिसन माउंट के साथ जा सकते हो एज अ वाइस कप्तान। मिसन माउंट भी अच्छे टच में है, अच्छे फॉर्म में है। मिसन माउंट सेफ होगा, महरेज थोड़ा सा ट्रिकी, थोड़ा सा रिक्सी होगा, बट महरेज जिस लेवल के फॉर्म में है ना दोस्तों, मैं इनको एज अ कप्तान जाना चाहता हूँ। हेड टू हेड में मेरे ये कप्तान होने वाले हैं, मेरा दस हज़ार लॉस हो जाए, पचास हज़ार लॉस हो जाए, उससे परवाह नहीं है, लेकिन मेरे कप्तान महरेज होंगे, वाइस कप्तान केडी ब्राउन है। यहाँ से अगौरव भी हो सकते हैं, अगौरव भी मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगते हैं। बट फिलहाल के लिए मेरी फाइनल टीम यही है। अब बात करते हैं दोस्तों, एक टीम इससे हट के बनाया हूँ, अगर आपको पसंद आए तो आप उस टीम से खेल सकते हो। तो दोस्तों फिर से आपको दिखा दें स्मॉल लीग की टीम जिसके साथ हो सकता है मैं खेल जाऊं, बस कप्तान वाइस कप्तान जैसा आपको बताया कि थोड़ा सा चेंजेस कर सकता हूं। तो ये मेरी एक टीम है दोस्तों जिसके साथ मैं खेलने वाला हूं, बस कप्तान वाइस कप्तान जो चीज़ें बताया हूं आप कर सकते हो। बात करेंगे सेकेंड टीम की दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा रिक्सी है, बहुत ज़्यादा हटके है। यहाँ पे आप चाहो तो पलुसी की यहाँ पे ज़्यादा थोड़ा सा यहाँ पे आप चाहो तो यहाँ पे एक डिफेंडर को ट्राई कर सकते हो एमसीआई का। ये टीम मैं बनाया हूँ दोस्तों कि एमसीआई क्लीन शीट कर सकता है, उसको ध्यान में रखते हुए टीम बनाया हूँ। तो आप चाहो तो यहाँ पे एक डिफेंडर ट्राई कर सकते हो। फिलहाल के लिए आप देख सकते हो अगौरव कप्तान है, स्टर्लिंग वाइस कप्तान है। तो यहाँ पे स्टर्लिंग का जो ड्रॉप किया हूँ दोस्तों स्मॉल लीग से, यहाँ पे कवर करने की कोशिश किया हूँ। अगर स्टर्लिंग अच्छा करते हैं तो मेरी टीम ये कवर कर जाएगी। प्लस वार्नर को भी एक टीम में एज ए कप्तान वाइस कप्तान ट्राई करना मिसन माउंट के साथ, ये ऑप्शन बहुत अच्छा है। अभी के लिए दोस्तों फिर से आपको स्मॉल लीग टीम बता दें, ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है। मैं महरेज के साथ एज ए कप्तान, केडी ब्राउने के साथ एज ए वाइस कप्तान जा रहा हूँ। दोस्तों ये बहुत ही बड़ा रिस्क है, बहुत ही तगड़ा का लॉस हो सकता है, लेकिन फिलहाल मेरी टीम यही होने वाली है। और ये एक सेफ टीम है, सेफ चॉइस आपको बता दिए हैं दोस्तों। यहाँ से Mason Mount as a vice कप्तान safe choice, T Werner as a vice कप्तान सेफ चॉइस, ये ऑप्शन आपके ऊपर है। गुडॉन की बात करें दोस्तों तो गुडॉन के साथ मैं इस, इस टीम में जाऊंगा। अगर ये स्टार्ट करता है बंदा, मैं इसके साथ हंड्रेड परसेंट जाने वाला हूँ। बस पलुसिक का प्लेस अभी डिसाइड नहीं कर पा रहा हूँ, आपको डिसाइड करना है कि पलुसिक या यहाँ से कांटे, ये आपकी कॉल होगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए या आप विन कर जाओ तभी चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना। दोबारा के बस अपने मम्मी पापा का ध्यान रखें और उनसे हमेशा प्यार करते रहें। मिलते हैं दोस्तों, thank you and love you दोस्तों।